नमस्कार कोरोना वैस्विक माहमारी के खिलाब लड़ते लड़ते अब हम अनलोग टू में प्रवेश कर रहे हैं और हम उस मौसम में भी प्रवेश कर रहे हैं जहां सर्दी, जुकाम, खांसी, बुखार ये सारे नजाने क्या क्या होता है ये मामले बढ़ जाते हैं ऐसे में मेरी आप सभी देशवाशियों से प्रार्थना है कि ऐसे समय अपना ध्यान दखिए साथियों ये बात सही है कि अगर कोरोना से होने वाली मृत्यूदर को देखें तो दुनिया के अनेक देशों की तुन्ना में भारत संबली हुई स्थिती में है समय पर किये गए लॉकडाउं और अन्य फैसलों ने भारत में लाखों लोगों का जीवन बचाया है लेकिन हम ये भी देख रहे हैं कि जब से देश में अनलोक बन हुआ है व्यक्तिगत और सामाजिक वहवार में लापरवाई जड़ा बढ़ती ही चली जा रही है पहले हम मास को लेकर दो गज की दूरी को लेकर 20 सेकंड तक दिन में कई बार हाथ दोने को लेकर बहुत सतर्क थे लेकिन आज जब हमें जादा सतर्कता की ज़रुत है तो लापरवाही बढ़ना बहुत ही चिंता का कारण है साथियों लोकडाउन के दौरान पहुत गंभीरता से नियमों का पालन किया गया था अब सरकारों को स्थानिय निकाय की संस्ताओं को देश के नागरीकों को फिर से उसी तरह की सतर्कता दिखाने की ज़रुत है विशेश कर कंटेन्मेंट जोन्स उस पर तो हमें बहुत ध्यान देना होगा जो भी लोग नियमों का पालन नहीं कर रहें हमें उन्हें टोकना होगा रोकना होगा और समझाना भी होगा अभी आपने खबरों में देखा होगा एक देश के प्रधान मंत्री पर तेरा हजार रुपिय का जुर्माना इसलिए लग गया क्योंकि वो सार्वजनिक स्थल पर मास्क पहने भीना गए थे भारत में भी स्थानिय प्रशासन को इसी चुस्ती से काम करना चाहिए ये एक सो तीस करोड देश वाचों के जीवन की रक्षा करने का अभ्यान है भारत में गाउं का प्रधान हो या देश का प्रधान मत्री कोई भी नियमों से उपर नहीं है भारत में पहें झाल, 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 झाल.